हे गाइस, आपका स्वागत है फिर से मेरी मम्मा के रसोई में। और आज मम्मा ने बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनाई है। तो मम्मा से पूछते हैं कि उन्होंने आज किस चीज़ की सब्ज़ी बनाई है और कैसे बनाई है।
आज आलू और मेथी की भुजिया बनाएँगे। ये बहुत अच्छा लगता है। मेथी पहले से साफ़ करके रखे थे। अब इसे दो मिनट के लिए पानी में डाल देंगे। इसमें कड़वापन जो रहता है वो दूर हो जाता है। एक चम्मच नमक भी डाल दिए थे। इसे दो मिनट के लिए रखेंगे। दो मिनट हो गया है। अब इसे पानी से निकाल देंगे। इसे पानी से निकाल दिए हैं। कढ़ाई चढ़ाएँगे। लोहा के कढ़ाई में बनाएँगे। बहुत अच्छा बनता है। एक चम्मच सरसों की तेल डाले हैं। इसमें आलू फ्राई करेंगे। दो आलू डाले हैं। इसे आलू फ्राई कर लेते हैं पहले। दो मिनट के लिए। दो मिनट हो गया, आलू फ्राई हो गया। अब इसे निकाल लेते हैं। अब इसी तेल में बहुत कम तेल में बनता है। एक चम्मच जीरा डाले हैं। ये साबुत मिर्च, इसमें हरा मिर्च नहीं डालते हैं, इसमें साबुत मिर्च ही डालेंगे। मेथी की भुजिया में ही दो बारीक कटा हुआ प्याज डाले हैं। इसे भी भून लेंगे दो मिनट के लिए, दो मिनट के लिए और ये तीन चार कली लहसुन का है, इसे भी बारीक काट के डाल दिए हैं। इसे भी एक मिनट के लिए फ्राई करेंगे। इसमें डालेंगे दो कटा हुआ टमाटर। एक चम्मच हल्दी डाले हैं, हम डालते हैं। मेरे के यहाँ बिना हल्दी का सब्ज़ी नहीं बनता है। आप लोग कितना है, हरे हरे साग में कोई हल्दी नहीं डालते, पर हम डालते हैं। मेरे के यहाँ हल्दी के बिना सब्ज़ी नहीं बनता है। एक चम्मच धनिया पाउडर। बहुत कम मसाला में ये बनता है। इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत अच्छा लगता है। एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। इसे भी दो मिनट के लिए बस धीमी स्लो गैस पे इसे और थोड़ा सा पानी डालेंगे, मसाला जल न जाए। दो मिनट हो गया है, मसाला पक गया है। अब इसे इसमें मेथी डालेंगे।
अब इसे भी चला लेते हैं। अभी आलू नहीं डालना है क्योंकि आलू पहले ही फ्राई कर लिए थे। इसे मेथी को डाल दिए हैं। अब इसे दो मिनट के लिए इसे चलाते रहेंगे धीरे धीरे। ये बहुत अच्छा बनता है। इसे बाद में नमक का ऐड किए हैं। नमक स्वाद अनुसार मैं एक चम्मच डाली हूँ। ऐसे भी चला लेते हैं। और आलू जो फ्राई करके रखे थे, अब उसे भी डाल देते हैं। इसमें पानी बिल्कुल नहीं डालते हैं, क्योंकि भुजिया बनाना है मुझे तो इसमें पानी नहीं डालना है। बहुत अच्छा बनता है ये। और इसे धीमी आंच पे इसे बस चलाते रहना है दो दो मिनट पर। और ढकना भी नहीं है इसे, हम ढकते नहीं हैं, नहीं तो कड़वा कड़वा सा लगता है। खुले में इसे पकाना है। बहुत कम मसाला में ये बनता है, मेरे बच्चों को बहुत पसंद है। एक चम्मच गरम मसाला ऐड करेंगे। इसे भी दो मिनट के लिए पका लेते हैं।
वाह मम्मी, ये तो अभी से इतना टेस्टी दिखने लगा।
ये रेडी हो गया।
मैं तो इसे दो रोटियों के साथ खाऊँगी।
ये लोहे के कढ़ाई में कलर चेंज होता है, पर बहुत टेस्टी लगता है।
हे गाइस, आपको मेरी मम्मा का रेसिपी पसंद आती है ना, तो आप ज़रूर इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर कर दीजिए करें। Thank you for watching, bye bye.